असलाम वालेकूम रह्मतिल्लाह वबरकातों मकरणा शहर में अंजुमन इसलाहूल मुस्लिमीन के चुनाव हो रहे हैं और पूरे मकरणा में चहल पहल एक अजीब सी लहर देखने को मिल रही है मकरणा शहर में कुल पांच वदों के लिए 18 परत्याक्षियों नावागंदा की किया है पांच वदों के चुनाव अदेख्स, उपदेख्स, सचीब, सह सचीब और कोसादेख्स के रूप में होने जा रहे है हम आपको बताते हैं कि मकरणा शहर में अंजुमन इसलावल मुसलिमिन के जो चुनाव है पहले मजजिदों से मेंबर लेकर कराय जाते थे लेकिन कुछ लोगों ने इसको कोट में गशीद लिया तो उसके बाद अब अंजुमन कमिटी ने एक खेसला लिया कि मकरणा शहर की जंता ही अदेश उपादेश चुने तो उनके लिए उन्होंने एक स्खीम चलाई और उस स्खीम के नामादम से लोगों किसे 501 रुपे की रसीद कटे जो मकरणा में लगबद 6000 के करीब रसीदे कटी और लोग वोड़ दिने के हमदार बने उन 6000 रसीदों के करण अंजुमन इसलावल मुसलिमीन में चंदे के नाम से करीब 30 लाद उपे अंजुमन में गट वे लेकिन अब ये जो अंजुमन इसलावल मुसलिमीन जो चुना हो रहा है इसमें सबसे ज़्यादा जो हमदामा गज़र आ रहा है वो है अद्देश्वत को लेकर लोग अपनी जीद के लिए हर संब्व परियास कर रहे हैं सबसे बड़ी बात यह है कि सोसल मीडिया का दमाना है लोग फेस्बूक के माधियम से वार्टसप के माधियम से मेसेज के मा सारी को जो चुनाओं होंगे उसमें किसकी होगी लेकिन जिस परकार से माहोर बनाये गया है अश्राहूर मुस्लीमिन के चुनाओं लेकर अश्रा आज तक किसी नहीं देखा लोग ये केते हैं कि इस इस्राहूर मुस्लीमिन यानि कौमी एक्ता की इधारे को राजमिती गु कुछ एक दूसरे के परति नहीं रखनी चाहिए लोग एक दूसरे पर कटाश कर रहे हैं एक दूसरे पर ओमीड़ रहें लेकिन मेरा यह मानना है कि समाज एक मुष्ट एक जाजम के रहे महुबत और प्यार रहे चुनाव आते हैं चुनाव चले जाते हैं लेकिन इने चुनाओं के कारण है लोगों के दिलों में दुस्मनी पेता हो जाती है एसा ना करके हर एक इंसान को अपना भाई और अपना दोस्त समझे वोट अधिकार है आपका देने का इसको जरूर करें लेकिन मल मूटाओं ना करें इसलिए हम आपको बताते कि जो भी जी के इसलिए शाम व्लीक।